hello students, मेरा नाम है अश्विन और आप देख रहे हैं ashwin ki pathshala. तो आज का टॉपिक आपको दिख ही रहा होगा सामने, engineering. लगभग एक से डेढ़ साल हो चुके हैं और मुझे वीडियो बनाए हुए और काफ़ी दिनों बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो बिना देरी किए इस वीडियो को चालू करते हैं। और ये वीडियो एक्चुअल में engineering के लिए तो है ही और साथ में इसलिए भी है कि एलेवेंथ और ट्वेल्थ जब आदमी करता है, बच्चे करते हैं हमारे, तो उनके मन में रहता है हमेशा ये डाउट कि पहला सब्जेक्ट हम कौन सा चूज़ करें, क्या कॉमर्स लें, क्या मैथमेटिक्स लें, क्या आर्ट्स लें, क्या बायोलॉजी लें, और हमारा फ्यूचर किस में बेटर है। जनरली बच्चे लोग के माइंड में हमेशा ये कन्फ्यूज़न बना रहता है कि आखिर हम जाएं तो जाएं किस ट्रेड में जाएं, और उस ट्रेड के बारे में उनको कितना मालूम है एक्चुअल में, कि वो ट्रेड तो पसंद कर लिए, पता चला बाद में कि उनको इंटरेस्ट ही नहीं था उसमें, तो बैक तो नहीं हो सकते हैं। तो खासकर ये वीडियो आपका टेंथ वालों के लिए भी है और ट्वेल्थ वालों के लिए भी है। टेंथ वालों के लिए सिर्फ इतना है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आप कौन सा ब्रांच चूज़ करने वाले हैं, और ट्वेल्थ वालों के लिए इसलिए है कि ट्वेल्थ के बाद जो मैथमेटिक्स वाले हैं, खासकर जो मैथ्स लेते हैं, उनको अगर engineering फील्ड में जाना है तो engineering फील्ड में क्या-क्या branches होते हैं और वो उनके बारे में कितना जानते हैं, जिससे वो अपना फ्यूचर को और भी बेटर कर पाएँ और राइट branches चूज़ कर पाएँ। तो मैं सबके ऊपर एक एक बार कोशिश करूँगा वीडियो बनाने के लिए, हर, आ, हर फील्ड के लिए, जैसे कि कॉमर्स हो गया, बायो हो गया। जनरली आप जानते हैं कि मैं physics और मैथ्स के वीडियोस बनाता हूँ, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगा कि ये वीडियोस भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है बच्चे लोग के लिए। तो बिना देरी किए चलिए चालू करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है engineering, ठीक है। तो कोई भी मैथ्स का बच्चा जो होता है वो इंजीनियर अगर मैथ्स लेता है तो उसके पहले माइंड में ज़रूर आता है ये बात कि engineering करना है। अब engineering करना है तो engineering में क्या करना है ये भी उसको मालूम होना चाहिए। मैं पहले पढ़ाता था बच्चे लोग को, तो हमेशा उनसे पूछता था कि ठीक है आप मैथ्स लिए हैं तो आपको engineering करना है तो कौन सा ब्रांच आप चूज़ करना चाहेंगे। तो बच्चे लोग हमेशा यही बात बोलते थे कि अभी हमने डिसाइड नहीं किया, but it is very serious problem कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपका एम क्या है और आपको किस डायरेक्शन में जाना है। तो engineering के कुछ branches हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो सबसे पहला ब्रांच है सिविल, ठीक है। सिविल देखने में तो वैसे लगता है कि हाँ सिविल engineering करना है, मतलब कंस्ट्रक्शन करना है अपने को, बस, है ना, यही लगता है देख के। बस सिविल, सिविल से कुछ branches एक्चुअल में टूटे हुए हैं। देखा जाए तो engineering के गिने चुने ही branches के बारे में आपको पता होगा। इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी सारे branches के बारे में बताना चाहता हूँ। सिविल अपने आप में खुद engineering ब्रांच है जो सिविल engineering करते होंगे बहुत लोग, जो कंस्ट्रक्शन के बारे में समझते हैं, ठीक है। पर सिविल से भी कुछ branches टूटे हुए हैं। तो सिविल का मतलब क्या होता है? सिविल वो लोग करते हैं जिनको बिल्डिंग्स में रुचि होती है, बिल्डिंग में उनका इंटरेस्ट होता है कि अगर वो बिल्डिंग में बिल्डिंग के बारे में जानना चाहते हैं कि बिल्डिंग कैसे बनती है, किस जगह में बनेगी, किस लैंड में बनेगा, अगर उस लैंड में वो बिल्डिंग बन रहा है तो क्या उसकी लाइफ होगी और वो कैसा चलेगा, मतलब अलग-अलग डिज़ाइन से बना सकते हैं। लोड स्ट्रेस जो होता है वो भी देखा जाता है। आप देखे होंगे कि पुराने टाइम पे जो ब्रिटिश लोग थे उन लोग जो भी बिल्डिंग बनाते थे या ब्रिजेस बनाते थे वो काफ़ी लॉन्ग लाइफ चलते थे और आज भी चल रहे हैं। पर एट प्रेजेंटली जितने भी बिल्डिंग्स या फिर जितने भी आपके ब्रिजेस बन रहे हैं उनकी जो लाइफ स्पैन है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, बहुत ही ज़्यादा लो है। इसका रीज़न क्या है? क्या वो क्वालिटी ख़राब यूज़ कर रहे हैं या उनकी टेक्निक में ही प्रॉब्लम है? इस चीज़ का भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो टेक्निक का प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम सिंपल सा है कि बच्चे सिविल engineering तो कर लेते हैं पर उसको समझ नहीं पाते कि वो सिविल engineering क्यों कर रहे हैं, और फिर उसके बाद में गवर्नमेंट जॉब सीधा, हर किसी को गवर्नमेंट जॉब चाहिए या फिर प्राइवेट में भी जा रहे हैं तो बेटर सैलरी, पर उतने अच्छे से नहीं सोच पाते हैं, ठीक है। तो इसके लिए एक्चुअल में ये वीडियोस नहीं बनाया जा रहा है। मेन पॉइंट है कि सिविल engineering के बाद भी काफ़ी सारे ऐसे branches हैं जो सिविल से ही रिलेटेड हैं। जैसे कि पहला है आर्किटेक्चर। मैं सब कुछ तो कवर नहीं कर पाऊंगा, फिर भी आपको मैं कुछ कुछ बता सकता हूँ। आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर वो branches होते हैं engineering के, ये भी एक ब्रांच है engineering का ही जो सिविल से ब्रेक होके निकला है। और आर्किटेक्ट वाले आपका कोई भी जो बिल्डिंग होती है वो कैसे बनेगी, उसका डिज़ाइन पैटर्न क्या होगा और उस डिज़ाइन पे वो कितना स्टोरी बना सकते हैं, क्या कितना सक्सेस ऑफ रेट है, ये सब चीज़ के बारे में, उसकी पूरे टोटल डिज़ाइन के बारे में एक पूरा साल, चार साल के पाँच साल उसका engineering का लगता है उसको सिर्फ समझने के लिए। तो सिविल ब्रांच से ही एक ब्रेक हुआ है आर्किटेक्चरल engineering का ब्रांच। वैसे ही एक कंस्ट्रक्शन ब्रांच भी होता है, कंस्ट्रक्शन engineering के नाम से भी जाना जाता है। कंस्ट्रक्शन मतलब कि उस, ठीक है, आर्किटेक्ट ने तो डिजाइन करके दे दिया, वो बिल्डिंग बनाने वाला नहीं है, सिर्फ वो आर्किटेक्ट मतलब सिर्फ बताएगा कि बिल्डिंग बनेगी कैसे, पर हकीकत में वो बिल्डिंग बनेगी कैसे, कंस्ट्रक्शन उसका क्या होगा, कौन सा मटेरियल लगेगा, कैसा लगेगा और किस जगह में किस टाइप का मटेरियल होगा, ऐसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं उनके माइंड में जो बिल्डिंग बनाने में काम आता है। तो कंस्ट्रक्शन engineering वाले लोग इसको करते हैं। तीसरा होता है अर्थक्वेक engineering. अर्थक्वेक engineering वाले अर्थक्वेक के ऊपर में काफ़ी रिसर्च करते रहते हैं कि अगर अर्थक्वेक आता है तो वो बिल्डिंग या फिर कोई भी चीज़ है जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है वो कितना चलेगा और कितना उसकी ड्यूरेबिलिटी होगी, इसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा रिसर्च किया जाता है जो कि अर्थक्वेक engineering वाले करते हैं। ये मैं जितने भी आपको लिख रहा हूँ ये सब के सब एक engineering के branches हैं पूरे के पूरे, ठीक है। तो अर्थक्वेक वाले जैसे आपको पता नहीं होगा शायद, या फिर बहुत लोगों को पता भी होगा कि गुजरात में सबसे ज़्यादा अर्थक्वेक आता है, खासकर भुज एरिया जो होते हैं, कच्छ एरिया जिसको बोलते हैं, उस एरिया में बहुत आता है। तो वहाँ के आजकल जो बिल्डिंग बन रही है, ठीक है, जो बिल्डिंग्स बन रही हैं वो ऐसा बनाया जाता है कि वो अर्थक्वेक आए तो उसको वो झेल पाए, ठीक है, उस पर वो ड्यूरेबिलिटी खड़ा रहे, ना कि ब्रेक हो जाए। तो आजकल की तो वैसे बिल्डिंग बिना अर्थक्वेक के भी गिर जाती है, पर अर्थक्वेक आए और फिर भी वो खड़ा रहे तो उसके लिए क्या किया जाए, इसको अर्थक्वेक वाले जो होते हैं वो एक परफेक्टली सोच पाते हैं। इस चीज़ को मैं क्यों बता रहा हूँ, इसको बात समझिएगा अब कि किसी भी चीज़ में स्पेशलाइज्ड होना और सभी चीज़ के बारे में जानने में बहुत बड़ा फ़र्क होता है। एक इंसान अगर सब कुछ जानता है तो इसका मतलब है कि वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह में कुछ नहीं जानता है, ठीक है। हर इंसान हर चीज़ नहीं जान सकता, पर अगर वो एक चीज़ जानता है तो वो उस चीज़ पे काफ़ी ज़्यादा स्पेशलाइज हो सकता है और उसके बारे में काफ़ी डिटेल में वो सोच सकता है। इसके बेसिस पे ही अभी आप देखे होंगे, आ, कुछ साल पहले न्यूज़ भी आया था, शायद two twenty five, two thousand twenty five से जो हमारा नया एजुकेशन सिस्टम है उसमें चेंज भी आएगा, और जिसमें आपको ये बताया जाए, आपको एट से ही आपको ये प्रायोरिटी दी जाएगी कि आपको किस ब्रांच में जाना है, मतलब वेल फोकस्ड जिसको बोलते हैं कि आपको अपने पर्टिकुलर ब्रांच में फोकस करना है, जिससे आप और भी ज़्यादा एक्सपर्ट हो पाएँ उस चीज़ पे, ना कि आप हर चीज़ जानने की कोशिश करें और किसी में भी एक्सपर्ट ना हो पाए, ठीक है। तो अर्थक्वेक engineering भी एक है। वैसे ही एक होता है इन्वायरमेंटल engineering, मतलब इन्वायरमेंट के बारे में जानना, उसे कैसे ठीक रख सकते हैं हम। तो ऐसे आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल सकती है जो सिविल डिपार्टमेंट से ही टूटा हुआ है। ऐसे ही एक होता है जियो टेक्निकल। अभी आप सोच रहे होंगे कि आप सर आप इतना सा engineering के बारे में बता रहे हैं, ये सब तो इंडिया में मिलेगा कि नहीं मिलेगा। काफ़ी सारे branches हैं जो इंडिया में अवेलेबल हैं और जिसको आप चूज़ कर सकते हैं। अराउंड इंडिया में जहाँ तक मुझे पता है कि 27 engineering के branches हैं जो आप चूज़ कर सकते हैं। आप किसी भी गूगल में सर्च मारेंगे तो आपको आसानी से मिल जाएगा। और काफ़ी सारे engineering ऐसे भी होते हैं जो हमको इंडिया में नहीं मिलेगा। बेसिकली ये प्रायोरिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि उसकी ज़रूरत पड़ रही है कि नहीं पड़ रही है हमारे इंडिया में। देखा जाए तो अभी खाली दो चार branches को छोड़ के बाकी किसी का क्रेज़ नहीं चल रहा है, सिर्फ जॉब के लिए बस। पर अगर एक अर्थव्यवस्था को अगर सुधारना है हमको तो हमें हर चीज़ पे फोकस करना चाहिए, तो उसके बारे में भी सोचना ज़रूरी है। ऐसे जियो टेक्निकल होता है, ठीक है। जियो टेक्निकल मतलब कि जियोग्राफिकल चीज़ें, जो भी हम क्लाइमेट से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन जान सकें या उसको उससे बचने के लिए उसके ऊपर में हम engineering कर सकें, कैसे बचा जा सकता है उन चीज़ों से, ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें उस पर रिलेटेड भी होती है। ऐसे ही छठवां होता है हाइड्रोलिक।
हाइड्रोलिक से रिलेटेड जो भी इशूज़ हों या फिर उसको कैसे किया जाए, आप अर्थक्वेक को ले सकते हैं। अगर हम ऐसी एक बिल्डिंग बनाएं जिस पे नीचे पे हम एक हाइड्रोलिक सिस्टम लगाएं कि अर्थक्वेक आए अगर, तो वो हाइड्रोलिक के कारण पूरी बिल्डिंग मूव हो, ना कि खाली बिल्डिंग ऐसे नॉर्मली। अगर हम क्या होता है किसी को भी अगर सरफेस पे लगा के ऐसे बिल्डिंग को किया जाता है तो ये बिल्डिंग इस सरफेस से रिजिड हो जाता है, और अगर इस पे अगर कुछ भी मोशन आया तो ये बिल्डिंग पे भी पूरा वाइब्रेशन देगा। अब पूरा बिल्डिंग पर वाइब्रेशन देगा तो जिससे ये क्रैक हो जाता है। अगर एक हाइड्रोलिक सिस्टम लगा दें हम, समझ लीजिए कुछ ऐसा, कुछ भी ऐसा री engineering किया जा सके जिससे पूरी बिल्डिंग ही ऐसे हिले, इसके साथ में अप डाउन हो, तो बिल्डिंग को तो कुछ भी नहीं होने वाला है। तो ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हम सोच सकते हैं उसके ऊपर बेटर तरीके से, ठीक है। तो मैं आपको सिर्फ एक हिंट दे रहा हूँ कि हम क्या-क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका सिविल engineering से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें हैं। ऐसे काफ़ी सारे पॉइंट्स और भी बचे हुए हैं, जैसे कि माइनिंग engineering है, ये भी आपका सिविल engineering से ही टूटा हुआ है। माइनिंग करना भी कोई आसान काम नहीं होता है, आजकल काफ़ी फेमस हो गया है ये भी। ऐसी ट्रांसपोर्टेशन है कि ट्रांसपोर्टेशन को हम कैसे बेटर कर सकते हैं। ऐसी स्ट्रक्चरल engineering है, अगर बिल्डिंग बन रही है तो उसका स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए। कंस्ट्रक्शन वाले तो मटेरियल के बारे में सोचेंगे, पर उसको कंस्ट्रक्ट स्ट्रक्चर कैसा होगा, उसका डिज़ाइन कैसा होगा, आर्किटेक्ट वाले डिज़ाइन सोचेंगे, लिख के दे देंगे आपको, एक बना देंगे डायग्राम, पर उसको एग्जीक्यूट भी तो करना है जो स्ट्रक्चर engineering वाले करेंगे, ठीक है। तो आजकल तो क्या होता है कि ऑलराउंडर होना पड़ता है, इसलिए सिविल engineering को सब थोप देते हैं, इतना पूरा उठा देंगे और बोलेंगे सिविल engineering वाले को लो भाई संभाल लो, पर अकेला सिविल engineering वाला क्या क्या पढ़े, बात तो ये भी है सबसे बड़ा, ठीक है। तो ये हो गया सिविल engineering के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। तो कोई भी अगर डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। बहुत ज़्यादा मुझे भी सिविल engineering के बारे में नहीं पता है वैसे तो, हकीकत देखा जाए गूगल मुझसे बेटर जानता है, पर मैं इस वीडियो को इसलिए बना रहा हूँ कि कम से कम आप इस बारे में सोच तो सकें कि क्या करना है एक्चुअल में, ठीक है, ठीक है। सेकंड आता है मैकेनिकल engineering। मैकेनिकल engineering भी बहुत ही फेमस एक ब्रांच है नॉर्मली, ठीक है। तो जनरली मैकेनिक वाले मैकेनिकल engineering जो करते हैं वो सोचते हैं कि चलो भाई कुछ तो लोहा से कुछ किया जाए, मैकेनिकल बनाया जाए, कुछ गाड़ी उड़ी बनाया जाए, ऐसा उनके दिमाग में रहता है मैकेनिकल वालों से। और जनरली उनके माइंड में ये भी दौड़ता है कि चलो भाई मैकेनिकल engineering कर लेंगे, किसी ना किसी गाड़ी वाले कंपनी में अपने को नौकरी तो मिल ही जाएगी। इस टाइप की काफ़ी सारी थिंकिंग हमारे मन में रहती है। तो मैकेनिकल वाले तो इससे काफ़ी एक पुराना ब्रांच है ये, और इससे भी काफ़ी सारे branches टूटे हुए हैं, तो जिसमें से कुछ branches के मैं नाम लेना चाहूँगा, जैसे कि होता है ऑगस्टिक।
कल engineering, ऑगस्टिकल engineering वाले आपका जनरली साउंड से रिलेटेड काफ़ी सारे काम करते हैं ऑगस्टिक वाले, ठीक है। मतलब कैसा साउंड आपका होगा, किस जगह पे होगा, समझ लो कोई आ, कुछ भी हो सकता है साउंड से रिलेटेड चीज़ें, तो उस पर वो वर्क करते हैं कि कैसे उसे रिड्यूस कर जा सके और अगर साउंड निकल भी रहा है तो उससे क्या बेनिफिट हम ले सकते हैं। ऐसी काफ़ी सारी टेक्निकल चीज़ें हो सकती हैं जो ऑगस्टिकल engineering वाले कर सकते हैं। वैसे ही सेकेंड चीज़ होता है मैकेनिकल से ही जो ब्रेक हुआ है एरोस्पेस engineering. वैसे तो एरोनॉटिकल एक अलग से ही काफ़ी फेमस ब्रांच है, तो एरोनॉटिकल भी बोलते हैं, बहुत लोग इसको एरोस्पेस भी बोलते हैं, जो कि आपके अंतरिक्ष में जितने भी आपके होते हैं अंतरिक्ष में जाने वाले विमान जो भी होंगे आपके, उसके ऊपर में सोच सकते हैं, ठीक है। उसके ऊपर में काफ़ी कुछ हम एरोस्पेस में जान सकते हैं। इसमें एरोडायनेमिक्स से लेकर काफ़ी सारी रिसर्च होती है, उसके बाद ही उसे भेजा जा सकता है, ठीक है। तो एयरक्राफ्ट जो हमारे बनते हैं उसमें काफ़ी कुछ होता है, जैसे कि आपका एटमॉस्फेयर से जब बाहर जाएगा तो क्या वो हीट बर्दाश्त कर पाएगा, क्या वहाँ क्या क्लाइमेट होगा उससे बचने के लिए, प्लस क्या ग्रेविटी लग रही है, ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हमको समझना पड़ता है। इसी में एक थर्ड होता है ऑटोमोटिव, मतलब ऑटोमोबाइल्स के बारे में कैसे वो मूव करेगा, क्या होगा उसका स्ट्रक्चर, क्या एफिशिएंसी निकल सकती है, किस चीज़ से वो चलेगा, ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती हैं जो उनके माइंड में दौड़ता है और ऑटोमोबाइल्स वाले उस पर ज़्यादा फोकस कर सकते हैं, तो हमारी लाइफ भी बड़ी बेटर हो सकती है। अभी जान तो रही हैं कि पेट्रोल का रेट काफ़ी बढ़ रहा है, तो ऑटोमोटिव वाले engineering वाले को ये ज़रूर सोचना चाहिए कि हम ऐसा क्या बनाएं जिससे पेट्रोल का चीज़ों को हम कम यूज़ कर पाएँ। बहुत लोगों के माइंड में आ रहा है तो कि बैटरी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक, तो इलेक्ट्रिक भी बैटरी से ही चल रहा है और बैटरी भी कोई अच्छी चीज़ नहीं है, तो हमें कुछ ऐसा चीज़ सोचना पड़ेगा जिससे हम कुछ बेटर रिजल्ट निकाल पाए व्हीकल इंडस्ट्रीज़ में। तो चौथा है मरीन। मरीन नाम से आपको पता चल रहा होगा, पानी में जितनी भी चीज़ें जहाज़ें वहाज़ें हैं उसे कैसा बनाया जाए, और जनरली हमारे छोटे मोटे नाव समुद्र में चलने वाले नहीं हैं, तो मरीन engineering एक अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांच है और इसको समझना बहुत ही मुश्किल है, मेरे भी बस के बाहर है फ़िलहाल में। तो ऐसे ही है एक तो थर्मल engineering. थर्मल engineering तो थर्मल engineering का मतलब है कि थर्मल से रिलेटेड जो भी चीज़ें, हीट हीट से हम क्या क्या कर सकते हैं। जनरली आप जानते होंगे कि थर्मल पावर प्लांट, बस इसके अलावा आपने कुछ भी नहीं सुना होगा। जनरली देखा जाए तो कि थर्मल पावर प्लांट है भाई जो बिजली बनाता है और सबसे फेमस है N T P C, national thermal power plant corporation, है ना।
तो इसके अलावा तो आप कुछ जानते नहीं होंगे, पर थर्मल, थर्मल से काफ़ी कुछ होता है। हीट, हीट से क्या कुछ नहीं किया जा सकता है। और हीट प्रोड्यूस करने के भी अलग-अलग तरीके होते हैं, ना कि खाली कोयला को जलाओ, एक बॉयलर लगाओ और हीट प्रोड्यूस करो, टरबाइन घुमाओ, इलेक्ट्रिसिटी पैदा करो। और भी काफ़ी कुछ हो सकता है जो थर्मल engineering वाले को सोचना भी चाहिए, और अगर आप सोच सकते हैं तो आप भी ज़रूर सोचिए। तो इससे काफ़ी सारे ऐसे और भी रिलेटिव हैं, ऑटोमोबाइल engineering जिसको बोलते हैं, ऐसे काफ़ी सारे और भी branches हैं engineering से रिलेटेड जो मैकेनिकल engineering से ही ब्रेक होके आए हैं। मैं जो आपको कुछ branches के बारे में बता रहा हूँ ये एवरग्रीन branches हैं, जैसे सिविल है, मैकेनिकल। एवरग्रीन का मतलब कि ये सबसे पुराने branches थे, पर जब ऐसा फीलिंग आया लोगों को कि ये अकेला ब्रांच जो है ये अकेले कुछ नहीं कर पाएगा, ये क्या-क्या संभालेगा भाई, ठीक है, हर चीज़ तो मैकेनिकल इंजीनियर संभाल नहीं सकता। अगर इसे और अगर मैकेनिकल engineering वाले को हर चीज़ बता दें तो वो किस फील्ड में स्पेशलाइज्ड होगा ये भी तो नहीं पता है हमको। इसीलिए कुछ branches को ब्रेक किया गया मैकेनिकल engineering से, तो जिससे कम से कम बच्चा सोच तो पाए कि हाँ भाई इस फील्ड में हम जा सकते हैं और इसको और थोरोली पढ़ सकते हैं, ना कि हम जैसे समझ लीजिए कि किसी को एरोस्पेस के बारे में जानना है तो उसको मरीन वाले से कोई लेना देना नहीं है फ़िलहाल में, अभी थर्मल वाले से नहीं है, ऑटोमोटिव वाले से नहीं है, वो सिर्फ उसी चीज़ पे फोकस करेगा कि भाई मेरा जो एयरक्राफ्ट बन रहा है वो कैसा बनेगा। समझ सकते हैं आप इस चीज़ को कि वो कैसा बनेगा, वो क्या सर्वाइव कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। ऐसे काफ़ी सारे उनके माइंड, उनके माइंड में ऐसी चीज़ें दौड़ती रहती है जो ज़्यादा अच्छा बेटर रिजल्ट निकाल के बता पाएगा, ठीक है। उसके बाद आता है इलेक्ट्रिकल engineering, काफ़ी पुराना ब्रांच है और आज भी इलेक्ट्रिकल engineering काफ़ी फेमस है। इलेक्ट्रिकल तो आप समझते ही होंगे, जो भी बिजली विजली आपकी दौड़ रही है घरों में, इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, कैसे इलेक्ट्रिक होगा, एन टी पी सी जो होता है, जो पावर प्लांट निकाल रहा है, बिजली निकाल रहा है, उसे कैसे ट्रांसमिट किया जाए, आपके घरों तक कैसे पहुंचाया जाए, ऐसी काफ़ी सारी समस्याओं का समाधान हमारे इलेक्ट्रिकल engineering वाले करते हैं। तो इलेक्ट्रिकल engineering खाली इलेक्ट्रिसिटी पे ही चल रहा था, पर कुछ नाइनटीन हंड्रेड सेंचुरी के बाद से आ, लोगों को लगा कि खाली इलेक्ट्रिकल से कुछ होने वाला है तो है नहीं, तो उसके ऊपर में कुछ रिसर्च किया जाए, और इससे ब्रेक हुए काफ़ी सारे branches. इलेक्ट्रिकल engineering बहुत ही फेमस ब्रांच, इससे ब्रेक हुआ आपका कंप्यूटर engineering, सी एस जिसको बोला जाता है, आईटी, कंप्यूटर वाले भी बेचारे परेशान हो गए तो इसलिए इन्होंने एक और ब्रेक कर दिया, सॉरी कंप्यूटर engineering. इसी में सेकंड हो गया इंफॉर्मेशन।
टेक्नोलॉजी। मेरी राइटिंग उतनी अच्छी नहीं आ रही है अभी, पर आप समझिए, फीलिंग को समझिए कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। तो कंप्यूटर engineering मतलब कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी आपके आजकल कोडिंग वोडिंग जितने भी होती हैं, तो कंप्यूटर वाले जो होते हैं वो कम कोडिंग के बारे में तो साथ में पढ़ते ही हैं, साथ में कुछ हार्डवेयर के बारे में भी पढ़ते हैं कि भाई कोडिंग कर रहे हो तो कुछ हार्डवेयर के बारे में भी जान लो कि किसके लिए कोडिंग कर रहे हो। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले जो होते हैं जनरली वो सिर्फ और सिर्फ कोडिंग के बारे में ही ज़्यादा जानते हैं। काफ़ी फेमस है आज के डेट में इंडिया में सबसे ज़्यादा टैक्स जो होता है वो सॉफ्टवेयर वाले ही पे करते हैं, वाइट मनी जिसको हम बोलते हैं, सबसे ज़्यादा इन लोग दे रहे हैं और सबसे ज़्यादा पैसा भी यही कमा रहे हैं फिलहाल में। बट हर फील्ड में बारे में सुनना चाहिए कि नहीं। तो ये तो हो गया कंप्यूटर से रिलेटेड चीज़ें। इसके बाद होता है कंट्रोल engineering. सोचे भी नहीं होंगे किसी चीज़ को कैसे कंट्रोल किया जाए। मैं आपको बहुत सारे engineering के नाम तो लिख दे रहा हूँ, कुछ चीज़ों के बारे में मुझे भी नहीं पता है, फिर भी मैं इसे लिख रहा हूँ कि अगर आपके माइंड में ये क्लिक हुआ बाय चांस भी ये नाम, तो कम से कम आप उसके बारे में रिसर्च तो कर पाएँ कि क्या पता आपका भविष्य इसी में हो, कौन जानता है ये बात को, ठीक है। तो चौथा इसी पे है आपका इलेक्ट्रो मैकेनिक engineering, मतलब इलेक्ट्रिकल प्लस मैकेनिकल, ये दोनों के बारे में आपको इस engineering में पढ़ाया जाता है। सबसे फेमस इलेक्ट्रिकल से ही एक ब्रेक हुआ है इलेक्ट्रॉनिक, जो कि काफ़ी पॉपुलर है। चाइना सबसे आगे निकल चुका है। इंडिया कोशिश कर रहा है कि कम से कम हमारे इंडिया में भी कुछ तो बन जाए। जब मैं engineering कर रहा था तब पुणे में एक रजिस्टर की कंपनी थी जो रजिस्टर बनाती थी, फिर बाद में वो भी बंद हो गया। अब इंडिया में सोच रहे हैं कि चिप मैन्युफैक्चरिंग हो पाए और सबको इनविटेशन दे रहे हैं कि आओ भाई इंडिया में और चिप मैन्युफैक्चरिंग करो। पर खाली इनविटेशन देने से तो होगा नहीं, इंडिया के इंजीनियर जो हैं उनको भी तो इसके बारे में कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा, तभी तो चिप मैन्युफैक्चरिंग हो सकता है। क्या पता भविष्य में हम चाइना को इसकी मात दे सकें, ठीक है। बाकी पॉलिटिकल प्रॉब्लम तो अलग ही है, जिसके कारण आधा इंडिया तो वैसे ही बढ़ नहीं पा रहा है। कोई बात नहीं, इसी तरीके से हम आगे बढ़ते हैं। इलेक्ट्रॉनिक engineering काफ़ी फेमस ब्रांच तो है ही, ठीक है। और इसी से मेरा भी लेना देना है क्योंकि मैं भी इलेक्ट्रॉनिक एंड टेलीकॉम इंजीनियर हूँ। फिर अगला आता है छठवां, माइक्रोवेव engineering. मतलब वेव्स जो होते हैं, माइक्रोवेव्स जो भी होंगे आपके, आपने ट्वेल्थ में पढ़ा भी होगा इसके ऊपर में, इसके ऊपर में वो रिसर्च करते हैं कि जो वेव्स हैं, जो हमारी फ्रिक्वेंसीज हैं, वो कैसे वर्क करती हैं और कितना ट्रैवल करेंगी। आप समझ सकते हैं कि जैसे आपके स्पेस में जो सिग्नल्स होते हैं वो वेव्स के थ्रू ही इधर उधर ज़्यादा होते हैं। वैसे तो सारे जितने भी वायरलेस चीज़ें सब वेव से ही होते हैं, तो उसको भी तो एनालिसिस करने वाला कोई होना चाहिए कि वेव ट्रांसमिट हो रहा है तो क्या इंफॉर्मेशन ले आ सकता है, किस टाइप का वेव कहाँ पास में हो सकता है, क्या वो ह्यूमन को हमारे इफेक्ट तो नहीं करेगा, क्या किसी एनिमल को तो इफेक्ट नहीं करेगा। इस सब चीज़ें की जानकारी जो होता है वो माइक्रोवेव engineering वाले लोग को ज़्यादा अच्छे से पता होता है। वैसे ही होता है पावर engineering, रेडियो engineering, ऐसे काफ़ी सारे branches हैं जो इलेक्ट्रिकल engineering से ब्रेक किए गए हैं। और ये ब्रेक करने का कारण भी इसलिए ये है कि आप किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में और अच्छे से स्पेशलाइज्ड हो पाएँ और हमारे अर्थ को ज़्यादा बेटर रिजल्ट दे पाएँ। ठीक है, इसी से एक और रिलेटेड हमारा अगला ब्रांच आता है केमिकल engineering. काफ़ी फेमस engineering है। वैसे तो इंडिया में इसका क्रेज़ काफ़ी कम है और जो भी केमिकल engineering करते हैं वो ओ एन जी सी जैसी कंपनियों में जाते हैं, पेट्रोलियम कंपनी में जाते हैं, जैसे रिलायंस है, एसर है, ऐसी काफ़ी सारी बड़ी बड़ी कंपनियाँ, इंडियन ऑयल है। ऐसे रिफाइनरीज तो मैंने दो ही देखी हैं, एक तो रिलायंस की देखी है रिफाइनरी मैंने और दूसरी मैंने एसर की देखी है जो कि गुजरात में है, जामनगर में। जामनगर काफ़ी बड़ी रिफाइनरी, जिसमें से रिलायंस जो है वो तो वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट रिफाइनरीज में से माना जाता है इसे। ठीक है, तो केमिकल engineering वाले इसके बारे में ज़्यादा सोचते हैं, पर केमिकल engineering से भी काफ़ी सारी engineering ब्रेक्स हुई है। तो वो कौन कौन सी है? बायोकेमिकल engineering, बायो से, फिर बायोलॉजिकल engineering. मैं इतने से नाम बता रहा हूँ, बाद में आप कंफ्यूज ना हो जाए। तो कम से कम अगर खाली बैठे हैं और कहीं गप्पे सप्पे नहीं लड़ा रहे हैं तो कम से कम इन branches के बारे में ज़रूर पढ़ें, क्या पता आपका इंटरेस्ट इसमें जाग जाए। थर्ड होता है electro chemical engineering. Electrochemical engineering काफ़ी फेमस है आज के डेट में। कहाँ यूज़ हो रहा है आपको पता होगा, बैटरीज, जिसमें आप इलेक्ट्रिकल जितने भी आपके इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स बन रहे हैं उसमें इसी की ज़रूरत पड़ रही है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंसी दे पाएँ। आजकल जो मोबाइल चलाते हैं, जितने भी गेम खेलते हैं, सबको बोलते हैं कि हमारा बैटरी डाई हो रहा है, डाई हो रहा है, डाई हो रहा है। ऐसा ऐसा बैटरी निकाल के बताइए जो इलेक्ट्रोमैकेनिकल वाले, इलेक्ट्रोकेमिकल engineering वाले, कि भाई बैटरी चले लंबा। हमारा व्हीकल ऐसा निकाल के बताइए कि जो ज़्यादा एफिशिएंसी दे पाए, हमें पेट्रोल की ज़रूरत ही ना पड़ पाए। समझ सकते हैं आप कितना इम्पोर्टेंट ये ब्रांच है इलेक्ट्रोकेमिकल। वैसे ही मॉलिक्यूलर engineering भी होता है जो केमिकल engineering से ही ब्रेक हुआ है, सॉरी। उसके बाद पेट्रोलियम engineering भी एक होता है अलग से, जो पेट्रोलियम के बारे में खाली सोचता है। आप बोले ना केमिकल वाले सोचते हैं, नहीं केमिकल वाले तो बहुत कुछ सोचते हैं, पेट्रोलियम वाले सिर्फ पेट्रोलियम के बारे में ही सोचेंगे। प्रोसेस engineering, रिएक्शन engineering, ऐसे काफ़ी सारे branches हैं आपके जो जिसके बारे में आप सोच सकते हैं अगर आपका इंटरेस्ट है तो। मैं इतने सारे branches इसलिए बता रहा हूँ कि क्या पता आपके माइंड में ऐसा कोई ब्रांच क्लिक हो जाए जिसमें आपका इंटरेस्ट हो और आपको पता ना हो, ठीक है। तो ये चार branches थे जिससे काफ़ी सारे branches ब्रेक हुए। इसके अलावा भी काफ़ी सारे branches और भी हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर engineering, जो एग्रीकल्चर के बारे में जानना चाहते हैं। ऐसे ही है आपका engineering मैथमेटिक्स। अब सोचेंगे कि engineering मैथमेटिक्स भी कुछ होता है। engineering मैथमेटिक्स वाले मतलब कि मैथमेटिक्स जिन लोग पढ़ते हैं एक्चुअल में उसका engineering में कहाँ हम यूज़ कर रहे हैं, वो engineering मैथमेटिक्स वाले यूज़ करते हैं। वैसे ही होता है physics engineering. जनरली physics वाले तो सिर्फ physics के बारे में ही समझते हैं, लॉ समझते हैं, पर उसका एक्चुअल में engineering में कहाँ यूज़ कर रहे हैं वो यूज़ जो है, वो जो यूज़ हो रहा है physics engineering वाले लोग सोचते हैं कि हाँ भाई physics हमने पढ़ लिया, अब उसका engineering में कहाँ यूज़ कर रहे हैं हम, ये भी तो सोचने वाला है। फिर उसके बाद होता है इंडस्ट्रियल engineering. कोई भी इंडस्ट्री लगाने से पहले इंडस्ट्रियल engineering वाले के बारे में ज़रूर सोचेगा एक बार कि ठीक है भाई इंडस्ट्री के मतलब इंडस्ट्री कैसे लगेगी, उसका क्या प्रोसेस होगा इंडस्ट्री को लगाने के लिए। ये तो नहीं है कि आए भाई और चलो एक इंडस्ट्री खोलेंगे, कम से कम मालूम तो होना चाहिए उसके बारे में। वो कैसे पता चलेगा, वो सब के सब इसी चीज़ें से, ये engineering वालों से पता चलता है। हर चीज़ का एक प्रोसेस होता है करने का। वैसे ही होता है मटेरियल साइंस कि हाँ भाई चलो ये मटेरियल, अब ये मटेरियल हमको लगने वाला है तो कौन सा मटेरियल लेना चाहिए, कैसा मटेरियल लेना चाहिए, अगर कोई प्रोसेस हम कर रहे हैं तो उस मटेरियल के बारे में कुछ तो जानकारी होना चाहिए। एक एग्जाम्पल है ceramic, S E R A M I C, ceramic, metal, या फिर मेटल कैसा होगा, इस सब चीज़ों के बारे में, पॉलीमर, ये सब के सब मटेरियल हैं, ठीक है। ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ में लगता है, तो उसके बारे में कोई तो स्पेशलाइज्ड हो जो उस चीज़ों के बारे में जानना, जान पाए। जैसे मेरे एक फ्रेंड थे जिन्होंने प्लास्टिक engineering करी थी। आप सोचे भी नहीं होंगे कि प्लास्टिक engineering क्या होता है, भाई प्लास्टिक के बारे में क्या पढ़ेंगे, पर सोचो कितना बड़ा engineering है कि जी, कि कैसा प्लास्टिक होगा, किस टाइप से यूज़ कर सकते हैं, क्या वो इडेबल ऑयल्स में यूज़ किया जा सकता भी है कि नहीं किया जा सकता है। ऐसा नहीं कि जो हमारे ऑयल्स आते हैं वो कोई भी प्लास्टिक में भर के दे देगा, ऐसा नहीं होता है। तो उस पर भी काफ़ी ज़्यादा रिसर्च किया जाता है, ठीक है। वैसे ही होता है मेकाट्रॉनिक engineering, फिर होता है nano technology engineering. Nano technology का यूज़ आपके आजकल चिप मैन्युफैक्चरिंग में सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है। फिर होता है nuclear engineering, sorry nuclear engineering. फिर आता है रोबोटिक engineering रोबोटिक्स के बारे में भी फ्यूचर बोलते हैं काफ़ी अच्छा है, हमारे ह्यूमन को रिप्लेस कर सकता है, काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंसी होगा। देखते हैं फ्यूचर कौन जानता है। आजकल तो वैसे रोबोटिक्स आ ही गए हैं, जितने भी आपके ऑटोमोबाइल्स engineering के प्लांट्स होते हैं, ऑटोमोबाइल्स के प्लांट होते हैं, वहाँ पास में आजकल सब रोबोटिक्स से ही काम किया जाता है। बोलते हैं कि परफेक्शन ज़्यादा होता है और एरर भी काफ़ी कम होता है। वैसे ही होता है जेनेटिक engineering, इसके ऊपर भी आपने पढ़ा होगा। मैंने एक पिक्चर देखी थी टर्मिनेटर करके, उसमें जेनेटिक engineering के बारे में काफ़ी बताया गया था, तो आप भी जान सकते हैं। उसके बाद होता है इन्वायरमेंटल engineering, कि मतलब हम इन्वायरमेंट को कैसे सेव कर पाएँ, क्या-क्या तरीके हो सकते हैं उसे सेव करने के लिए, कैसे उसे सुधारा जाए। आज के डेट में इंडिया को बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है एक इन्वायरमेंटल engineering वालों की, कि आप जान ही रहे होंगे वेदर कितना ज़्यादा ख़राब हो चुका है, क्लाइमेट प्रदूषण इतना ज़्यादा फैल चुका है, पोल्यूशन बहुत ही ज़्यादा, और इसे कैसे कंट्रोल किया जाए। साथ में जो वेस्टेज होते हैं हमारे घरों से निकल रहे हैं, इंडस्ट्री से निकल रहे हैं, उसे कैसे बेटरली यूटिलाइज कर किया जा सके, ये सब के सब इन्वायरमेंट कैसे बचाया जा सके, खासकर आज के डेट में इसकी बहुत ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट है मेरे अंदाज से। तो ये था कुछ engineering के आपके टॉपिक्स। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और काफ़ी कुछ आपको इन्फॉर्मेशन मिला होगा। आपके मन में कोई डाउट हो और तो आप ज़रूर कमेंट में पूछ सकते हैं। होपफुली शायद मेरे पास उसका आंसर हो, और नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, पर मैं खोज के आपको बताने की कोशिश करूँगा। चांसेस हैं कि मैं बता पाऊँ आपको वैसे तो, पर अगर नहीं हो पाया तो कोई बात नहीं, फिर भी मैं कोशिश तो ज़रूर करूँगा। Thank you for watching this video. काफ़ी दिनों बाद मैंने बनाया है वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपके काम आया होगा।